Hello students, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। गाइज, हम class 10 का मैथ कर रहे हैं। आज हम इसकी एक्सरसाइज 6.2 का introduction करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने एक्सरसाइज 6.1 और उसकी एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस किए थे। उसमें हमने देखा था कि सिमिलर figure और congruent figure क्या होता है। तो सिमिलर figure और congruent figure के बारे में हमने सब कुछ पढ़ा था वहाँ पे। तो क्या था सिमिलर, उसका एक बार थोड़ा सा बेसिक सा कर लेते हैं। सिमिलर figure, तो सिमिलर figure में क्या बताया था, जो करस्पॉन्डिंग, जैसे हमारे पास कोई टू Triangles दे रखी हैं, triangle ये दे रखी हैं, ठीक है, तो हमसे कोई पूछ ले कि सिमिलर figure है या नहीं है, तो ये A B C D E F, ये टू Triangles दे दी, तो हमसे ये पूछ ले कि सिमिलर है या नहीं है। तो सिमिलर figure में क्या होता है, इनके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं ना वो इक्वल होते हैं, इनके ये जो एंगल होंगे ना ये इक्वल होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है, angle A is equals to angle D, angle B और एंगल ई, एंगल सी और एंगल एफ, ठीक है, ये तीनों एंगल, तीन कंडीशन तो ये होती हैं। और आगे क्या होता है, जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होती हैं इनका रेशियो इक्वल होता है। जैसे ए बी साइड्स, इसके पैरेलल में ये कौन सी साइड है, ए ई, तो ए बी ए ई और ए सी डी एफ और बी सी ई एफ, तो इनका ये जो रेशियो होता है ना ये भी इक्वल होता है। जबकि congruent figure में क्या होता है, congruent figure में ये तीन चीजें तो सेम ही होती है, इनका एंगल तो इक्वल होता है। उसमें क्या होता है, ये साइड से इक्वल होती है, इनका रेशियो इक्वल नहीं होता। जैसे ए बी इक्वल है डी ई के, ए, ए सी के करस्पॉन्डिंग साइड्स कौन सी है, डी एफ, तो A C is equals to D F और B C is equals to E F, ठीक है। तो उसमें क्या था, congruent figure में तीन चीजें तो ये थी और तीन ये थी, और जबकि सिमिलर figure में इनका रेशियो इक्वल होता था। तो हमने ये बहुत अच्छे से पढ़ा था। अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो देख लेना। अभी आज हम करेंगे, आज वाले वीडियो में हम क्या करेंगे, BPT theorem। BPT theorem को क्या बोलते हैं हम, basic proportionality theorem, और इसको हम THALES THEOREM भी बोलते हैं। तो ये एग्जाम में किसी भी नाम से आ जाए, BPT नाम से आ जाए, basic proportionality theorem से आ जाए, THALES THEOREM से आ जाए, तो एक ही है। तो अभी हम पहले इसको अच्छे से इसके स्टेटमेंट को देखेंगे कि क्या दे रखा है और फिर उसका प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो basic proportionality theorem में क्या बता रखा है कि देखो हमारे पास पहले हम उसको समझते हैं कि वो है क्या, तो फिर उसकी स्टेटमेंट ईजिली हम खुद से भी लिख सकते हैं। तो देखो हमने कोई भी एक triangle ले ली, ये एक triangle ए बी सी, ठीक है। तो क्या है BPT theorem में, फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देखेंगे कि बी, बी, किसी भी triangle में तीन साइड्स होती हैं। जैसे इसकी देखो क्या साइड्स है, एक तो ए बी, बी सी और ए सी, थ्री साइड्स है। तो हम कोई भी एक साइड उठा लेंगे और उस साइड के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हमने बी सी साइड उठा ली और इसके पैरेलल में एक लाइन ड्रॉ करी। जो ये लाइन ड्रॉ करेंगे ना, ये जो अदर टू साइड्स है ना, जैसे ए बी और ए सी, इनको है ना इक्वल पॉइंट पे सेम रेशियो पे हमें यहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेगी। तो देखो ये बी सी कोई भी साइड थी, इसके पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ करी, ठीक है, ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली डी ई। तो बी सी जो साइड थी उसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करनी है और वो जो लाइन ड्रॉ करेंगे ना, वो इन जो साइड्स है ना, जो अदर टू साइड्स है उनको इंटरसेक्ट करेगी सेम रेशियो पे। तो देखो हम इसको कैसे लिखेंगे कि हमारे पास कोई भी, हमने एक triangle ली ए बी सी, कोई भी एक साइड्स के पैरेलल हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और वो जो साइड, जो लाइन ड्रॉ करेंगे ना, जो पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे वो अदर टू साइड्स पे इंटरसेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे ये देखो डी इंटरसेक्ट कर रही है ए बी पे और ई इंटरसेक्ट कर रही है ए सी पे। तो सिमिलरली हम ए सी साइड्स भी उठा सकते हैं। ए सी साइड को उठाएंगे तो उसके पैरेलल देखो ए सी साइड के पैरेलल करेंगे तो वो किस जो अदर टू साइड है उनको इंटरसेक्ट कर देगी। अगर ए बी के पैरेलल में कोई भी लाइन ड्रॉ करेंगे तो वो यहाँ पे करेंगे, तो वो किसको, इस साइड के हमने पैरेलल कोई भी लाइन ड्रॉ करी वो ए सी पे इंटरसेक्ट करेगी और बी सी पे इंटरसेक्ट करेगी। तो मेन इसका फर्स्ट पॉइंट यही है कि हमने कोई भी एक triangle ली, ठीक है, उसकी एक साइड ले ली बी सी, चाहे ये ले लो चाहे ये ले लो, कोई भी ले लो, हमने बी सी ले ली। बी सी के पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी डी ई, ठीक है। और ये जो डी ई है ना, ये इन जो दो साइड्स है ना उनको सेम रेशियो पे इंटरसेक्ट करेगी। तो मतलब देखो क्या लिखेंगे, एक triangle है ए बी सी, ठीक है, इसके ए बी सी के पैरेलल ये यहाँ पे हमने इसकी साइड ले ली बी सी, बी सी के पैरेलल हमने कोई भी एक लाइन ड्रॉ कर दी डी ई, ठीक है, D E parallel to B C, ठीक है। और ये जो डी ई लाइन है ना, ये इंटरसेक्ट करेगी ए बी को पॉइंट डी पर और ए सी को पॉइंट ई पर, ठीक है। अभी आगे हमें क्या पूछ रखा है कि हमसे हमें बता दो क्या रखा है, बी सी पैरेलल है डी ई के, पूछ क्या रखा है कि ये जो यहाँ पे है ना इसको इंटरसेक्ट करें इनका सेम रेशियो, मतलब A D by D B equal to A E by E C, ये चीज़ हमें प्रूव करके दिखानी है, ठीक है। देखो हमें बता क्या रखा है, जो डी ई है वो बी सी के पैरेलल है और ये फिर इनको सेम रेशियो पे इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है, A D by D B और ए ई बाई ई सी। और अभी हमें ये इक्वल दिखाना है, तो BPT theorem में यही है कि कोई भी हमें एक, हमने एक triangle ले ली, उस triangle में एक साइड के पैरेलल हमने कोई भी एक लाइन ड्रॉ कर ली, जो लाइन ड्रॉ करेंगे वो अदर टू साइड्स पे इंटरसेक्ट करेगी और सेम रेशियो पे इंटरसेक्ट करेगी, तो A D by D B, A E by E C. तो हमें दिखाना क्या है, ये जो रेशियो है ना इनका, ये इससे इक्वल है, A D by D B is equals to A E by E C, ये चीज़ हमें दिखानी है। तो अभी हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, इसके लिए हमें थोड़ा सा ये देखो डी को सी से मिला देंगे, बी को ई से मिला देंगे, ठीक है। अभी एक ये डी है, ये पर यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालेंगे यहाँ पे डी एम ए ई साइड पे, ठीक है। यहाँ से ये डालेंगे परपेंडिकुलर यहाँ पे ई एन। तो हमें ये थ्योरम, थ्योरम समझने के लिए ये चीज़ें करनी पड़ेंगी कि बी को ई से मिला दिया, डी को सी से मिला दिया, डी एम परपेंडिकुलर डाल दिया ए ई पे और ई एन परपेंडिकुलर डाल दिया ए डी पे, ठीक है। तो अभी हमें फर्स्ट सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ये triangle लेंगे इन triangle ए डी ई। तो देखो ए डी ई, तो इसका एरिया निकालेंगे। ये हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था कि जैसे एरिया है उसको हम ऐसे किसी भी चीज़ triangle का एरिया निकालते हैं तो उसको हम ऐसे डिनोट कर सकते हैं। तो area of A D E, A D E का एरिया निकालना है हमें, तो क्या हो जाएगा ए डी ई। तो यहाँ पे देखो पहले हम इसको इस साइड से देख रहे हैं, इसके टू एरियाज निकल सकते हैं क्योंकि इसके टू बेस है। अगर हम ये वाला परपेंडिकुलर डालते हैं तो इसका बेस ए डी हो जाएगा, अगर ये वाला परपेंडिकुलर डालते हैं तो इसका बेस ये हो जाएगा। ये हमें पता है जिस भी लाइन जिस भी साइड्स पे हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं ना तो वो उसका बेस हो जाता है, ठीक है। तो देखो अभी हम इसको इस साइड से देख रहे हैं, तो इन triangle ए डी ई तो एरिया क्या हो जाएगा, one by two height into base होता है ना, तो इसकी हाइट क्या हो जाएगी, ये ड्रॉ कर रहे हैं हम, तो देखो ये यहाँ से ऐसे triangle लेते हैं, ये इसकी हाइट हो गई, ये इसका बेस हो गया, तो क्या हो जाएगी हाइट इसकी ई एन और इसका बेस क्या हो जाएगा, ए डी। ठीक है, तो देखो अभी हमने इसको इस साइड से देखा था, ये जो ई एन है ना इसको ड्रॉ किया था, इस वाले इसको परपेंडिकुलर डाला था ना इस पे ए डी पे, तो इसका बेस ए डी हो गया था। अभी हम इसका एक एरिया और निकाल सकते हैं, ए डी ई का एरिया वन बाई टू क्या हो जाएगा, अभी ये जो डी एम है ना ये इसके परपेंडिकुलर है, तो अभी डी एम इसकी हाइट हो जाएगी और ए ई इसका बेस हो जाएगा, तो डी एम और ए ई। ठीक है, ये इस triangle ए डी ई से हमारे टू एरिया निकल आए। ठीक है, area of A D E, area of A D E, ये ई एन से निकला है, ई एन को परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था ए डी पे, ये डी एम से निकला है जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था ए ई पे। अगर ई एन को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो ये ए डी बेस हो जाएगा, ई एन इसकी हाइट हो जाएगी। अगर डी एम को करेंगे तो ए ई इसका बेस हो जाएगा और डी एम इसकी हाइट हो जाएगी। ठीक है, तो ये यहाँ से हो गया। अभी हमें क्या प्रूव करके दिखाना, ए डी बाई डी बी। तो देखो ए डी तो यहाँ से निकल आएगा, डी बी के लिए हमें ये triangle लेनी पड़ेगी। ठीक है, सिमिलरली आगे वाले में क्या है, A C by E C, sorry A E by E C, A E by E C. तो इसके लिए ए ई तो हमारा यहाँ से निकल आएगा और ई सी इसके लिए ये triangle लेनी पड़ेगी। मतलब एक बार इन दोनों triangle को, इसको और इसको ले लेंगे तो A D by D B आ जाएगा, और इसको और इसको ले लेंगे तो ए बाई ई सी ई सी आ जाएगा। तो देखो ये वाली तो यहाँ तक तो हो गया, हमने दो तरह से निकाल लिया इसका एरिया। अभी हम triangle ए ये डी ई बी triangle लेंगे। ठीक है, तो देखो अभी यहाँ पे एक बार देखो, मैं एक बार आपको फिर से बताती हूँ। ये कोई भी हमने एक triangle ले ली ए बी सी, इस बी सी साइड के पैरेलल हमने कोई भी एक लाइन ड्रॉ कर ली डी ए। ठीक है, अभी ये डी ई जो यहाँ इस साइड के पैरेलल हमने जो भी लाइन ली थी वो इन दो साइड को यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, तो A D by D B, A E by E C. ठीक है, अभी हमने क्या किया था, डी को सी से मिलाया था, ई को बी से मिलाया था, डी एम को भी परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था यहाँ पे और यहाँ पे ई एन परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था। ठीक है, फिर हमने एरिया निकाला था, एरिया ऑफ ए डी ई, ये टू साइड दो तरह से निकला था हमारा, एक हम इस साइड से निकाल रहे थे, एक इस साइड से निकाल रहे थे। ये ई एन को परपेंडिकुलर ड्रा किया ए डी पे, तो ये क्या एरिया आ जाएगा, one by two into E N into A D. Area यही होता है one by two height into base, तो बेस इसका ये हो गया, ई एन को यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रा किया तो ए डी इसका बेस हो गया, ए एन इसकी हाइट हो गई। सिमिलरली डी एम को इस पे ड्रॉ किया तो ये क्या हो जाएगा, Area of A D E is equals to one by two into D M multiply A E. ठीक है, यहाँ तक हो गया था। अभी हम इसके आगे क्या करेंगे, देखो ये वाली चीज़ तो हमने कर ली, अभी ये वाली triangle लेंगे इसकी ए ई ना sorry D E B, triangle D E B, तो इसका भी हम एरिया निकालेंगे, area of D E B. तो ये इसका ये इक्वेशन वन हो गई, ये इक्वेशन टू हो गई। तो एरिया ऑफ डी ई भी निकालेंगे। तो देखो यहाँ से इसका बेस क्या हो जाएगा, इसका बेस हो जाएगा डी बी, क्योंकि देखो हमने एक ये चीज़ पढ़ी है, हमारे पास अगर ये triangle दे रखी है, कोई भी triangle दे रखी है, ऐसे दे रखी है वो triangle, अगर हमसे इसका एरिया पूछ ले और तो हम क्या करेंगे, ये इसका परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, ये ए बी सी ऐसे है। तो देखो इसका बेस क्या हो जाएगा, अगर हम इसकी ये कोई भी एक ए डी हमने परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया इस पे, तो जिस पे भी हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं वो उसका बेस हो जाता है। तो इसका बेस क्या हो जाएगा, बी सी। तो हम इसको ऐसे ही निकालते हैं बी सी और ये इसका ए डी। तो सिमिलरली ये वाली चीज़ यहाँ पे वही है, ये डी ई बी है, ये यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रखा है, तो इसका जो हाइट है वो यही रहेगी इसका, और इसका बेस क्या हो जाएगा, डी बी। तो कैसे निकलेगा, वन बाई टू। देखो यहाँ पे ना कंफ्यूज होने की कुछ भी जरूरत नहीं है, ये वाली चीज़ जैसे है ना, यहाँ पे इसकी हाइट नहीं है तो इसकी हाइट के लिए हमने ये ड्रॉ कर रखा है, ये जो परपेंडिकुलर है ये, तो ये इस पे भी तो ड्रॉ कर रखा है ना, ये आगे जा रही है, तो इसका बेस क्या हो जाएगा, डी बी, और इसकी हाइट क्या हो जाएगी, ई एन। ये इक्वेशन थ्री। सिमिलरली हम अभी triangle लेंगे, इन triangle E D C, ठीक है। अभी हमने इससे पहले हमने ये triangle ली थी, अभी ये triangle लेंगे। तो इस triangle में क्या हो जाएगा, वही इसका जो जो परपेंडिकुलर ड्रा हो रहा है डीएम, तो इसकी हाइट क्या हो जाएगी, इसकी हाइट तो हो जाएगी डीएम और इसका बेस क्या हो जाएगा, ई सी। तो बेस है ई सी और हाइट क्या हो जाएगी, डीएम। इसमें भी सेम ये वाली चीज अप्लाई होगी। तो ये इक्वेशन नंबर फोर्थ, ठीक है। तो ये देखो यहाँ से equation number one, equation number two, equation number three, equation number four. अब इन चारों इक्वेशन से हम दिखा देंगे कि A D by D B और ए ई बाई ई सी। तो हमें इस थ्योरम में यही चीज़ दिखानी है। तो देखो अभी हम देखते हैं कि ए डी ई और D E B in equation first और third, from equation first and third, ठीक है। तो area of A D E Area of A D E divide area of D E B, तो one by two into E N into A D, ये क्या है one by two D B into E N, तो ई एन से E N cancel, one by two से वन बाई टू, ये तो क्या बच गया A D by D B. Similarly from equation second and fourth, second and fourth से क्या हो जाएगा area of A D E by area of ये वाला जो एरिया है इसका ई डी सी आएगा, यहाँ पे area of E D C, E D C, ये क्या हो जाएगा वन बाई टू से one by two cancel, D M से डी एम कैंसिल, तो क्या बच जाएगा यहाँ पे ए ई बाई ई सी। तो देखो ये वाली चीज और ये वाली चीज, ये दो आ गई यहाँ से। अभी हमने एक थ्योरम पढ़ी थी क्लास नाइन्थ में कि जैसे ये हमारे पास कोई भी है ना टू पैरेलल लाइंस है, मतलब डी ई और बी सी पैरेलल लाइंस है, इनके बीच में जो अगर बेस सेम होगा और कितने भी एंगल बना लो तो वो सारे सेम बनेंगे। जैसे देखो डी ई इसका बेस है तो इनका जो भी एरिया निकलेगा ना जितने भी Triangles का वो सबका एरिया सेम होगा। जैसे यहाँ पे डी ई बेस है, इस डी ई बेस को बना के हमने यहाँ पे एक एंगल बना दिया बी, इस डी ई बेस को यहाँ पे डी ई बेस है इसको यहाँ पे मान के हमने मतलब बेस सेम था दोनों का, यहाँ पे एंगल बना दिया। अभी इनको मान के यहाँ पे भी कोई एंगल बना सकते हैं, बेस तो सेम ही रहेगा, तो इनका एरिया होगा ना वो सेम होगा। तो मतलब यहाँ पे यहाँ से हम ये क्या बताना चाहता है कि कोई भी टू पैरेलल लाइन्स है उनके बीच में है ना जितना भी कितनी भी triangle बना लो उन सब का एरिया सेम होगा, तो उनका बेस सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे बेस सेम है इन दोनों Triangles का, जैसे डी ई बी, तो यहाँ से ये हमें एक चीज बताना चाहता है area of D E B is equals to area of D E C, ठीक है, इन दोनों का एरिया सेम है, ये चीज बताना चाहता है। एक बार मैं फिर बताती हूँ आपको। जैसे यहाँ पे ये कोई भी एक साइड है, इसके पैरेलल हमने एक साइड और ड्रॉ करी है, तो इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में ना अगर बेस सेम है तो इस बेस को सेम मानते हुए, जैसे देखो ये यहाँ पे ये बताना चाहता है, यहाँ पे ये कोई भी एक, ठीक है, दो पैरेलल लाइंस है, यहाँ पे ये इसका बेस है, तो इस बेस को मानते हुए हमने एक ये triangle बना ली, ठीक है। अभी यही बेस लेते हुए हमने एक triangle यहाँ पे बना ली, अभी इस बेस को लेते हुए एक triangle यहाँ पे बना ली। अगर इनका बेस सेम है ना तो ये जितनी भी triangle है ना इनका सबका एरिया सेम रहेगा। जैसे देखो ये टू लाइंस थी पैरेलल, इसको मानते हुए बेस को मानते हुए हमने एक ये triangle बना ली, इस बेस को मानते हुए हमने एक ये triangle बना ली, कितनी भी triangle बना लो इन पैरेलल लाइंस के बीच में होनी चाहिए वो, तो इन सब का एरिया सेम हो जाएगा। तो इसीलिए इसने यहाँ पे ये चीज़ बताई है कि ये इसका बेस है, तो इस बेस को मानते हुए हमने ये triangle बनाई थी डी ई बी और इसको मानते हुए डी ई सी ये triangle बनाई, तो इन दोनों का एरिया सेम हो जाएगा, मतलब area of D E B is equals to area of D E C. तो अभी देखो हमने area of A D E, D E B, A D E और ई डी सी, यहाँ से ये दोनों सेम था। अभी हमने एक चीज़ प्रूव करके ये दिखा दी कि एरिया ऑफ डी ई बी और एरिया ऑफ ई डी सी दोनों सेम है, तो मतलब दोनों सेम है तो ये दोनों सेम हो गए। तो इसीलिए हम इसके बेसिस पे बोल सकते हैं कि फ्रॉम इक्वेशन, ये इक्वेशन नंबर फाइव मान लो, ये इक्वेशन नंबर सिक्स मान लो, तो इक्वेशन नंबर फाइव और सिक्स में A D by D B और is equals to A C by E C. तो हमने यही चीज़ प्रूव करके दिखानी थी। देखो इस वाले इक्वेशन से और इस वाले इक्वेशन से इसका जो है ना ए डी ई तो सेम है हमारा, और ये डी ई बी और डी ई डी ई सी हमने दिखा दिया कि ये दोनों इक्वल है, क्योंकि हमने बताया जो पैरेलल लाइंस के अंदर जितने भी इन बिटवीन पैरेलल लाइंस जितने भी triangle होंगे ना, सबका अगर बेस सेम है ना तो उनका सबका एरिया भी सेम होगा। तो area of D E B is equals to area of D E C. तो इसलिए इस बेसिस पे अगर ये दोनों, ये दोनों तो पहले ही सेम थे, अगर ये दोनों भी सेम हो गए तो ये दोनों ऑटोमेटिकली सेम हो जाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा, A D by D B is equals to A C by E C. Okay, बस BPT theorem में इतना ही था। अगर आप लोगों को कुछ भी समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके पूछ लेना। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.